Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम बात करने वाले हैं कि अगर दोनों ही लोग यानी कि हस्बैंड और वाइफ दोनों म्यूचुअली डिवोर्स लेना चाहते हैं, दोनों के बीच कोई डिस्प्यूट नहीं है और दोनों अपने सारे matters out of the court settlement कर चुके हैं कि बच्चे किसके पास रहेंगे, कितना मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट के बाद आपको अमाउंट मिलेगा, एलिमनी का अमाउंट कितना होगा, सारे डिस्प्यूट डिसॉल्व हो चुके हैं और अब आप डिवोर्स लेना चाहते हैं तो उसका प्रोसीजर क्या होता है और उसमें कितना समय लग सकता है, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक और बात कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। अक्सर मेरे पास सवाल आता है कि अगर हम दोनों के बीच सारे मैटर सॉर्ट आउट हो चुके हैं और अब हम आपसी सहमति से तलाक लेना चाहते हैं तो उसका प्रोसीजर क्या होता है और क्या ये हमारा डिवोर्स कुछ ही दिनों में हो सकता है या इसमें सालों लग सकते हैं। अक्सर लोग ऐसा सवाल करते हैं। तो कितना समय लग सकता है और प्रोसीजर क्या है? हिंदू मैरिज एक्ट के तहत सेक्शन 13 बी में आप Mutual Divorce यानी आपसी सहमति से तलाक ले सकते हैं। लोगों का सवाल आता है कि इसके लिए क्या आधार होना चाहिए, जैसे कि contested डिवोर्स जहां पर एक पार्टी रेडी होती है और दूसरी पार्टी तलाक के लिए रेडी नहीं होती, वहां पर आपको तलाक लेने के लिए कुछ आधार दिए गए हैं हिंदू मैरिज एक्ट के तहत, जैसे कि क्रुएलिटी यानी कि हस्बैंड या वाइफ दोनों में से कोई भी किसी के ऊपर अगर अत्याचार करता है या किसी का भी बाहर कोई अफेयर है, अडल्ट्री है, या किसी ने दूसरी शादी कर ली है, या अपनी मैट्रिमोनियल ड्यूटीज़ को फुलफिल नहीं करता है, सोसाइटी का परित्याग कर दिया है, सोसाइटी से खुद को विड्रॉ कर लिया है, या फिर धर्म परिवर्तन कर लिया है, या सात साल से आपने उनके बारे में सुना नहीं है, या दो साल से डेजर्शन है, घर छोड़कर जा चुके हैं हस्बैंड या वाइफ, विदाउट एनी रीज़न वो बाहर रह रहे हैं। ऐसे कुछ कारण हिंदू मैरिज एक्ट के तहत दिए गए हैं जिनके आधार पर आप contested डिवोर्स ले सकते हैं, जहां पर वो व्यक्ति आपको तलाक देना नहीं चाहता लेकिन आप तलाक लेना चाहते हैं। तो क्या ऐसे ही कोई कारण Mutual Divorce में भी चाहिए होता है? Mutual Divorce के लिए आपको कोई कारण नहीं चाहिए होता। अगर दोनों पार्टीज आपसी सहमति से तलाक लेने का फैसला करते हैं और उनकी शादी को एक साल से ज़्यादा का समय हो चुका है और अब वो अलग रह रहे हैं तो वो Mutual Divorce ले सकते हैं। उसके लिए आपको इनमें से किसी आधार की ज़रूरत नहीं है। आप दोनों ने अपने सारे जो भी जो भी इश्यूज हैं, जैसे कि अगर आपके पास बच्चे हैं तो बच्चों की कस्टडी किसको मिलेगी, अगर मेंटेनेंस है तो मेंटेनेंस का अमाउंट कितना दिया जाएगा, अगर कोई परमानेंट एलिमनी है, एक मुश्त अगर कोई अमाउंट देना है तो वो अमाउंट कितना होगा और किस तरीके से दिया जाएगा, ये सारे इश्यूज अगर आप out of the court settle कर चुके हैं एक समझौता कर चुके हैं आपस में और उसका अपने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग आप बनवा कर साइन कर सक साइन कर चुके हैं, गवाहों के सिग्नेचर उसके ऊपर हो चुके हैं, तो उसके बाद आप कोर्ट में दोनों लोग मिलकर हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 13 बी के तहत एक Mutual Divorce की पिटीशन कोर्ट में फाइल कर सकते हैं। उसके बाद कोर्ट में छः महीने का कूलिंग पीरियड दिया जाता है, यानी पार्टीज को, दोनों पार्टीज को सोचने का समय दिया जाता है कि अगर इन छः महीनों में आप दोनों फिर से साथ रहना चाहते हैं तो आप अपनी पिटीशन कोर्ट से विड्रॉ कर सकते हैं और दोबारा साथ रहना शुरू कर सकते हैं। इसके बाद छः महीने के बाद, छः महीने से लेकर 18 महीने तक का समय दिया जाता है आपको सेकंड मोशन फाइल करने के लिए, यानी कि आप पहले फर्स्ट मोशन फाइल करते हैं, एक पहले याचिका दी जाती है, उसके बाद छः महीने का समय दिया जाता है और उसके बाद तलाक के लिए दूसरी फाइनल याचिका कोर्ट में फाइल की जाती है, जहां पर कोर्ट आपसे पूछती है कि क्या आपका ये डिसीजन फाइनल है, क्या आप वाकई एक दूसरे के साथ नहीं रहना चाहते हैं, आप सारी कोशिशें कर चुके हैं, और इसके बाद आपको तलाक दे दिया जाता है। तो कोर्ट में अगर आप आपसी सहमति से जाते हैं तो सबसे पहले ये होता है कि आपको एक समझौता पत्र तैयार करना पड़ता है, जिसे मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कहते हैं, जिसमें सारे टर्म एंड कंडीशंस फाइनल होते हैं कि बच्चे किसके पास रहेंगे, विजिटेशंस के राइट क्या होंगे, अगर कोई अमाउंट देना है हस्बैंड को, वाइफ को, स्त्री धन लड़की को मिल चुका है, प्रॉपर्टीज़ अगर जॉइंट है तो उनका क्या होगा, कोई जॉइंट बैंक अकाउंट्स हैं तो उसका जो अमाउंट है वो किस तरीके से दोनों में बटेगा। ये सारे इश्यूज़ को उसमें सॉर्ट आउट कर लिया जाता है कि क्या-क्या कैसे कैसे बटेगा और बच्चों की कस्टडी और सारे टर्म एंड कंडीशंस की, अगर लड़की ने कोई केसेस डाले हैं या लड़के ने कोई केसेस डाले हैं तो उन सबको विड्रॉ कर लिया जाएगा और आगे कोई मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट नहीं रहेगा और आप दोनों का रिश्ता ख़त्म हो जाएगा। तो ये एक तरीके से मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, समझौता पत्र दोनों पार्टीज मिलकर बना लेती हैं। उसके बाद आप कोर्ट में फर्स्ट मोशन फाइल करते हैं, जिसमें तलाक की याचिका दोनों पार्टीज मिलकर section 13 B of Hindu marriage act के तहत कोर्ट में फाइल करते हैं। कोर्ट उसके बाद छः महीने का टाइम देती है। उस छः महीने का टाइम दिया जाता है कि आप सोच समझ लें कि क्या ये आपका फैसला फाइनल है। अगर आप विड्रॉ करना चाहते हैं तो आप कोर्ट से अपनी पिटीशन विड्रॉ कर सकते हैं और पति पत्नी की तरह रह सकते हैं। अगर छः महीने के अंदर आपके बीच कोई समझौता नहीं होता और आपका डिसीजन फाइनल रहता है कि आप तलाक लेना चाहते हैं, तो छः महीने के बाद आप सेकंड मोशन कोर्ट में फाइल, फाइल करते हैं और उसके बाद कोर्ट आपको तलाक की डिक्री अवार्ड कर देती है। जहाँ पर आपसी सहमति से तलाक लिया जाता है, कई बार ये क्वेश्चन लोग हमसे पूछते हैं कि क्या अगर आपसी सहमति से हमने तलाक ले लिया है, अब हम चाहते हैं कि हम इसे हाई कोर्ट में अपील फाइल कर दें, तो जहाँ पर आपसी सहमति से तलाक लिया जाता है वहाँ पर कोर्ट में अपील फाइल करने का ऑप्शन नहीं रहता। और ये जो आपसी सहमति से तलाक होता है इसमें अमूमन छः से आठ या दस महीने का समय लग जाता है और साल भर के अंदर अंदर ज़्यादातर केसेस में आपसी सहमति से तलाक हो जाता है।
तो ये था पूरा प्रोसीजर कि आपसी सहमति से अगर आप तलाक लेते हैं तो उसमें कितना समय लगता है और उसका प्रोसीजर क्या होता है। contested Divorce पर भी हमने वीडियोस बनाए हुए हैं, अगर आप चाहते हैं वो वीडियोस देखना तो आप हमारे चैनल पर वो वीडियोस देख सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं।